Hello friends, mind booster channel में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन। फिर से एक बार हम साइंस के लिए क्लास एट्थ के लिए तीसरा चैप्टर जो बहुत ही महत्वपूर्ण है वह क्या है, synthetic fibres and plastic. एक बार सोच के देखो कि क्या हम लोग के जीवन में सिंथेटिक फाइबर और प्लास्टिक का कितना बड़ा रोल है। सोच के तो देखो, सुबह से लेकर के शाम तक हम लोग हैं सिंथेटिक फाइबर और प्लास्टिक का यूज़ कर रहे हैं। इवन यहाँ तक ये सुबह उठे तो सुबह जो उठेंगे तो चप्पल पहनेंगे, फिर हम क्या है टूथब्रश लगाएंगे, फिर हम टूथब्रश के जिस पैकेट में रखा हुआ है उसको हम छुएंगे। सब चीज़ जो है वो क्या है, वो प्लास्टिक की बनी हुई है। बाल्टी से नहाएंगे वो भी प्लास्टिक की है, मग्गे से है वो भी ना नहाएंगे तो भी क्या है, वो प्लास्टिक की है। दैनिक जीवन में, डेली लाइफ में जो है प्लास्टिक का भरमार यूज़ हो चुका है, क्योंकि यह सब चीज़ क्या है, वो सिंथेटिक फाइबर है और उसके द्वारा होता है। तो हम आज यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं कि synthetic fibre and plastic बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर क्लास एट्थ के लिए। इसमें से तीन नंबर के सवाल, दो नंबर के सवाल और एक नंबर के सवाल बहुत में बनते हैं। उस चीज़ को आप समझेंगे और उसको आत्मसात करेंगे। आज पुनः फिर एक बार मैं कहूँगा कि जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों में उसको शेयर करेंगे लिंक को, और अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे ज़रूर लगाएंगे कि डॉक्टर सूर्य प्रकाश जो हैं हमें एट्थ क्लास के लिए साइंस पढ़ा रहे हैं, हम उसको सीखें और आगे बढ़ें। तो आज हम बिना देर किए हुए शुरू करते हैं अपने चैप्टर को, synthetic fibre and plastic. Clothes that we wear on a daily basis are made up of fabric. Fabric are the made up of fibers. जो क्लॉथ जो हम लोग यहाँ पर कपड़े पहन रहे हैं वो क्या है, वो सब फैब्रिक है। और फैब्रिक किससे बना हुआ है, वो बना हुआ है फाइबर से। तो इन बातों का हम ध्यान रखेंगे। Which are obtained from the natural and the artificial source. जो फाइबर होते हैं वो किससे, नेचुरल सोर्स से भी और आर्टिफिशियल सोर्स है। मैंने अभी पढ़ाया था, क्लास सेवन में भी पढ़ाया था, सिक्स में भी पढ़ाया था कि जो नेचुरल होते हैं वो प्राकृतिक तौर पर प्लांट से और एनिमल से प्राप्त होते हैं। वो क्या होगा, वूल होगा, सिल्क होगा, ये सब कॉटन होगा, ये प्राकृतिक तौर पर नेचुरल फाइबर जिनको हम बोलते हैं। और साथ में एक आया था क्लास सेवन पे आर्टिफिशियल फाइबर। तो आर्टिफिशियल फाइबर किसे कहते हैं, जो मैन मेड होता है, जिसको कि मनुष्य ने लेबोरेटरी में केमिकल के द्वारा, पेट्रोकेमिकल्स के द्वारा बनाते हैं, उसको क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल फाइबर बोलते हैं। क्लियर हो गई बात।
जो प्राकृतिक तौर पर प्लांट और एनिमल से प्राप्त हो उस फाइबर को हम क्या बोलते हैं? नेचुरल फाइबर। और जो लेबोरेटरी में मैन मेड द्वारा, मैन के द्वारा आर्टिफिशियली जो है केमिकल, पेट्रोकेमिकल्स के माध्यम से बनाया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल फाइबर बोलते हैं। देखिए यहां पर wool, silk and cotton are the few example of the natural fiber and fiber like the polyester, tailoring are the few example of the synthetic fiber. जो बात मैंने बोली थी वो बात क्लियर हो गई कि नेचुरल फाइबर कौन है और सिंथेटिक फाइबर, आर्टिफिशियल फाइबर कौन है। What are the synthetic fibre? अब क्वेश्चन उठता है कि सिंथेटिक फाइबर होते क्या हैं। हम बार बार सुनते रहते हैं कि सिंथेटिक फाइबर, सिंथेटिक फाइबर होते क्या हैं। The fiber which are made up in the laboratory by human beings from a chemical substance called synthetic fiber. Clear हो गई बात कि जो लेबोरेटरी में केमिकल सब्सटेंस के द्वारा जो बनेंगे उसको हम क्या बोलते हैं? यह देखा जाता है कि पूरा का पूरा उसको सिंथेटिक हम फाइबर बोलते हैं। That is why these are the called synthetic और man made fibre. Generally synthetic refers artificial और which are not natural. Clear हो गई बात? ये बात ध्यान रखेंगे। केमिकल सब्सटेंस, केमिकल सब्सटेंस के द्वारा लेबोरेटरी में ह्यूमन बींग्स के द्वारा जो फाइबर बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे? सिंथेटिक फाइबर बोलेंगे या आर्टिफिशियल फाइबर बोलेंगे। अब आप सोचेंगे कि ये सिंथेटिक फाइबर में बनते कैसे हैं, तो उसमें दो चीज होती है, मोनोमर और polymer. याद रखेंगे हर चीज के लिए सबसे छोटी जो इकाई होती है उसको हम मानते हैं कि वो सिंपल यूनिट होती है, सिंगल यूनिट होती है। तो मान लो जैसे कि कोई फाइबर है, उसकी सिंगल यूनिट जो हो गई वो देखा जाएगा कि वह क्या है, वह छोटा सा एक यूनिट होगा, उसको हम क्या बोलेंगे? मोनोमर्स बोलेंगे। क्लियर होगी बात? सिंथेटिक फाइबर में जो छोटी सी यूनिट होगी उसको क्या बोलेंगे? एक सिंगल यूनिट को बोलेंगे मोनोमर्स। अब जब क्या होगा, कई मोनोमर्स आपस में मिल करके एक लंबी चेन श्रृंखला बना देंगे तो उसको बोलेंगे पॉलीमर्स। क्लियर हो गई बात? मोनोमर मीन्स एक सिंगल यूनिट। जब यह सिंगल यूनिट आपस में मिलकर के एक चेन लाइक स्ट्रक्चर बना देंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे? polymer बोलेंगे। क्लियर हो गई बात? तो अब क्या हो गया, सिंगल है तो वो मोनोमर है, और यदि पूरा कंप्लीट है तो उसको क्या बोलेंगे? polymer बोलेंगे।
समझेंगे। In the laboratory which the help of the chemical substance many small unit, many small unit are made called the a monomer. ठीक है, for getting the synthetic fibre many such small unit combined with each other to form a single large unit, this is called polymer. You are surprised to know that the polymers occur in the nature also, such as the cotton, it is a polymer of cellulose. अब नेचुरल फाइबर है, नेचुरल फाइबर जो है कॉटन है। कॉटन का जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो क्या है? वो cellulose है। अब वो cellulose जो है वो कहाँ से निकल के आता है? वह आता है किसे? Made up of the glucose. ये ग्लूकोज से मिलकर के बना होता है, इस बात को समझेंगे। तो नेचुरल फाइबर जो है वह क्या है? वो मान लो जैसे कॉटन है, कॉटन जो है वो किसके द्वारा बना हुआ है? cellulose के द्वारा बना हुआ है। और cellulose किससे हुआ है? वो शुगर से बना हुआ है। तो यहाँ पर भी देखेंगे लेबोरेटरी में जो सबसे स्मॉल यूनिट है वो क्या है? पॉली मोनोमर है। और जब मोनोमर छोटी छोटी मोनोमर मिलकर चेन लाइक स्ट्रक्चर बना देती है उसको क्या बोलते हैं? polymer होते हैं। हो गया क्लियर? समझ में आ गया what is monomer, what is polymer? ठीक है, आ गया, समझ में आ गया? गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छा। अब देखेंगे type of synthetic fibre. Type of synthetic fibre में, टाइप ऑफ synthetic fibre में देखेंगे क्या है? rayon और आर्टिफिशियल सिल्क, इसको बोलते हैं rayon और आर्टिफिशियल सिल्क। दूसरा क्या है? nylon, खूब परिचित है, हम लोग बोलते हैं nylon nylon, कई बार बोलते रहते हैं, उसको ध्यान रखेंगे कि वो क्या है, nylon हो गया। और नेक्स्ट उसके बाद है पॉलिस्टर एंड acrylic. ये क्या है? तीन प्रकार के जो है वो देखा जाता है synthetic fibres जो होते हैं वो पाए जाते हैं। और यह जो है मैन मेड हैं, लेबोरेटरी में बने हुए हैं, किसके द्वारा? पेट्रोकेमिकल्स के द्वारा बने हुए हैं, मोनोमर और polymer के द्वारा मिलकर के बने हुए हैं, जिसको कि हम इस तरीके से rayon या आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं, nylon बोलते हैं, और उसके बाद पॉलिस्टर एंड acrylic बोलते हैं। क्लियर हो गई बात? ध्यान रहेगा, ओके। अब देखेंगे पहला जो हम लेके चल रहे हैं rayon, very important. Rayon is made up from the purified cellulose which is chemically converted into the soluble compounds. Rayon comes from the natural source such as the wood pulp but is considered as a man-made fiber. This is because rayon can be treated as chemically.
जो आपका rayon है वो नेचुरल है, और जब नेचुरल है तो वो वुड पल्प से प्राप्त होता है, लेकिन उसको हम आर्टिफिशियल क्यों ले जाते हैं? क्योंकि उसको हम केमिकल्स के द्वारा जो है ट्रीट करते हैं, उसको लेबोरेटरी में हम केमिकल के द्वारा ट्रीट करके हम rayon बनाते हैं। ये पूरी चीज़ें जो हैं यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है ना। ये natural source as a wood pulp but it is the considered as a man made fibre. This is because rayon can be treated by chemically. ये देखें केमिकली, क्लियर हो गई बात। When rayon is compared with the silk, it is expensive but can be woven like silk fiber. तो क्या है, जब हम सिल्क से और rayon को कंपेयर करते हैं तो वो क्या इन एक्सपेंसिव होता है, but can be woven like silk. जैसा कि हम सिल्क को देखते हैं, उससे ताना बाना हम बुन सकते हैं, उसके द्वारा क्या है, हम यहाँ पर पूरा क्लियर ये देखते हैं कि जो आपका rayon है वह क्या है, आर्टिफिशियल सिल्क के रूप में जाना जाता है। तो दो बातें, तीन बातें यहाँ रखेंगे। जो आर्टिफिशियल सिल्क है वह क्या है, वह rayon है। Rayon वुड पल्प से प्राप्त होता है, वुड पल्प प्राकृतिक है, परंतु ये परंतु जो बात आ रही है वह क्या है, केमिकली ट्रीटेड होता है, इसलिए यह आर्टिफिशियल फाइबर में आता है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया। नेक्स्ट देखें, अब देखिएगा ये rayon के द्वारा जो है चीज़ें जो बनती हैं, कारपेट है बहुत अच्छी कहता है, पिलो कवर है बहुत अच्छी अच्छी क्या है वो साड़ियां हैं, बहुत अच्छे अच्छे शर्ट्स के कपड़े होते हैं, बहुत अच्छी चीज़ें होती है जो कि क्या है पर्दे के रूप में, डिज़ाइन के रूप में, मेज पोस्ट के रूप में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट इसके बाद क्या है, nylon. Rayon हो गया, rayon के बाद nylon. अब nylon को बहुत कायदे समझेंगे। अजय समझ में आ रहा है? सुमित आपको क्लियर है ना कि फिर समझाऊं? अच्छा चलो क्लियर है। अब nylon समझेंगे। Nylon is a synthetic fibre obtained from coal, water and air. दिमाग में एकदम बैठा के रखेंगे, nylon कैसे बनता है, वह क्या है, nylon जो है synthetic fibre है, और कहां से ऑब्टेन होता है, कोल से, वाटर से और एयर से। क्लियर हो गई बात, समझ में आ रहा है? The first fully synthetic fibre obtained was nylon. ठीक है, पूरा सिंथेटिक जो फाइबर पहला बार ऑब्टेन किया गया वो क्या था, वो nylon था। The characteristic property are that the light, strong and elastic. इसका कैरेक्टरिस्टिक जो है, इसका जो गुण है वो क्या है, वह देखा जाता है कि एक तो हल्का होता है nylon, उसके बाद क्या स्ट्रांग होता है, बहुत कहता है मजबूत होता है, और साथ में क्या इलास्टिक इलास्टिक होता है, मतलब उसमें खिंचाव भी हो सकता है, लेकिन अपनी मजबूती में वह कहीं से भी कम नहीं होता है। तो यह बात ध्यान रखेंगे। Nylon find application in the main manufacturing of the socks, ropes, tents, car seat, belt, sleeping bags and curtains etcetera. इसके अलावा भी कोई यदि सोचता हो कि हाँ nylon से बना हुआ है तो कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करेंगे। हो गई ना बात सुमित, क्लियर है ना? तो यह चीज क्या है कमेंट सेक्शन में आप लिखिए कि इसके अलावा nylon से क्या क्या देखा गया, रोप्स बनती है, रस्सी बनती है, टेंट्स बनाए जाते हैं, उसके बाद क्या कार सीट जो है वो बनाई जाती है nylon से, और उसके बाद क्या सीट बेल्ट बनाई जाती है, सिर्फ स्लीपिंग बैग्स बनाए जाते हैं, और साथ में क्या है कर्टन्स बनाए जाते हैं। इसके अलावा यदि आपको कुछ पता हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। लिख रहे हैं ना? गुड, वेरी गुड, और भी अच्छा बोले, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। तो ये क्या है, ये क्या है, नायलॉन्स के प्रोडक्ट हैं। अब देखिए नायलॉन्स के बारे में, सॉक्स बनाया यहां पर, देखिए सॉक्स है, मोजा देखते हैं उसमें खिंचाव होता है, मोजा हम लोग पहन लेते हैं, अच्छा रहता है। उसमें रोप्स हैं, रस्सियां हैं। हमारा सबसे सुबह सुबह जो इससे शुरू होता है टूथब्रश है, ये सब क्या है, nylon से बना हुआ। जो ब्रशेस होते हैं वो नायलॉन्स के होते हैं। फिर देख रहे हैं कि ये वेरियस कर्टन्स जो हैं वो भी क्या है, वो नायलॉन्स के हैं। ये देखिए पैराशूट से जो बच्चा, बच्चा कूद रहा है या जो व्यक्ति कूद रहा है वो क्या है, वो भी क्या है, पूरा का पूरा nylon से बना हुआ है। जो ये रस्सियाँ हैं वो भी nylon से बनी है, क्योंकि मजबूती है, उसको एयर का जो प्रेशर है उसको झेलना है, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, मजबूती चाहिए। साथ में जो ये पर्वत, पर्वतारोही होते हैं, जो माउंटेनर्स होते हैं, वो क्या उन रस्सियों का प्रयोग करते हैं, वो भी किसकी होती है, nylon की होती है, क्योंकि वो मजबूत होती है और साथ में लचीलापन भी होता है, उसमें इलास्टिसिटी भी होती है और स्ट्रांग होती है, टूटती नहीं है, धोखा नहीं देती है। ध्यान रखेंगे बहुत अच्छे से। नेक्स्ट, इसके बाद ये देखिए खुले आकाश में पैराशूट से ये बंदा है, कम से कम अस्सी न अस्सी किलो का होगा, और उसका पूरा वेट कौन है, पैराशूट जो है वो संभाल रहा है। किसके माध्यम से, nylon की रस्सी से, nylon के क्या है इस छतरी से जो है पूरा उसका वेट संभाला जा रहा है। वो सुरक्षा बहुत सावधानी से वो क्या है आकाश से आ, किसी जहाज के माध्यम से कूदा है और कूदने के बाद सुरक्षित वो ज़मीन पर आएगा। किसके द्वारा, पैराशूट के द्वारा। पैराशूट किससे बना हुआ है, nylon से बना है। उसकी रस्सियां जो बनी है nylon से बनी है, उसका जो छतरी बना हुआ है वो भी nylon से बना हुआ है। नेक्स्ट इसके बाद है पॉलिस्टर। तो rayon बताया, nylon बताया, अब पॉलिस्टर बता रहे हैं। Polyester is made up of the repeating unit of a chemical called ester. क्या हुआ, एस्टर से Repeating unit of ester. Ester भी क्या है, केमिकल है, उसी से क्या होता है, पॉलीएस्टर बनता है। तो हमने आपको समझाया था ना, मोनोमर polymer, ऐसे एस्टर है और क्या पॉलिस्टर है। माने एस्टर जो है छोटा यूनिट हो गया जिस केमिकल से, उसी की श्रृंखला जो होती है तो उसी से क्या है पॉलिस्टर बनता है। It is a crease free synthetic fibre. जो क्रीज, क्रीज का मतलब क्या होता है, जो होता है पैंट की क्रीज होती है, शर्ट की क्रीज होती है, कुर्ते की क्रीज होती है। क्रीज फ्री मतलब क्या है, एक बार जो क्रीज बन गई वो सिंथेटिक बनी रहेगी, वो उस पर कहीं भी प्रेस करने की जरूरत नहीं होगी। It is the best suited for the making the dress material as is the crisp and the easy to wash. तो याद रखेंगे यह बहुत ही क्रिस्प होता है, मतलब उसमें क्या तेजी से, क्रिस्प का यहाँ मतलब क्या तेजी से साफ हो सकता है, वॉश हो सकता है, कोई धा, कोई इसमें दाग धब्बा स्पॉट नहीं आता है जो यदि पॉलिस्टर की कहता है बनी हुई फैब्रिक्स होते हैं। A popular polyester is the terylene. क्या है जो सबसे पॉपुलर जो है वो टेरेलिन है। इसका बहुत अच्छा होता है, सारे कपड़े बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन ड्रॉबैक होता है, यह जो टेरेलिन होता है वो शरीर पे चुभता है। मम्मी से पूछिएगा, पापा से पूछिएगा, एक ज़माना था टेरलिन की शर्ट चला करती थी, लोग उसको पहनते थे, पहनते तो थे लेकिन उसका पसीना नहीं सूखता था, पसीना एकदम अजीब सा रहता था। पहले बहुत पापा से बाबा से पूछिएगा तो बताएंगे टेरलिन की शर्ट हुआ करती थी। अब टेरलिन की शर्ट कोई नहीं पहन-, पहनता, अब सब कॉटन की या हल्का टेरिकॉट मिक्स की के तहत फैब्रिक पहनते हैं, शर्ट्स पहनते हैं जिसमें पसीना एब्जॉर्ब हो, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है acrylic fibre. Acrylic is the synthetic fibre that are the resemblance of the wool. क्या है, किसके वूल के जैसा होता है। The wool obtained from the natural source is the quite expensive, whereas the cloth made from the acrylic are the relatively cheap. जो इसका कॉस्ट आती है वो बहुत ही सस्ती होती है, किसके द्वारा, जो acrylic के कपड़े होते हैं। Synthetic fibre are more durable and affordable which make them more popular than the natural fibre. और ये क्या acrylic जो है नेचुरल फाइबर से ज़्यादा क्या है पॉपुलर है, क्योंकि वो इजी टू वॉश है, इजी टू हैंडल है, इजी टू वियर है। और acrylic का जो होता है उसका उसमें पसीना भी सूखता है। हम लोग जो टी शर्ट पहनते हैं, हौजरी के जो सामान होते हैं, जो हम बारमूडा पहनते हैं, वो क्या होते हैं, वो acrylic के होते हैं। उसमें खिंचाव भी होता है, पसीना भी होता है और क्या है लंबे समय तक वो क्या है हम लोग को प्रयोग करने में आते हैं। हम लोगों ने synthetic fibres के बारे में पढ़ लिया, अब हम लोग सीखेंगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ synthetic fibre.
Synthetic characteristic of synthetic fibre को बहुत आसानी से समझेंगे, रिटर्न लिखा हुआ है। Focuses on the characteristic of the synthetic fiber which help us to understand that either we should use the synthetic fiber fabric or not. Do you know how do we get synthetic fiber? Remember, all the synthetic fiber are prepared by many processes using raw material of petroleum. Raw material of petroleum, बार बार समझेंगे, फिर बोल रहा हूं, raw material of petroleum origin called petrochemicals. दिमाग में यह बात बैठ जानी चाहिए कि जो भी सिंथेटिक फाइबर है वह फाइबर जो है वह पेट्रोकेमिकल्स के माध्यम से जनरेट होता है और कई प्रोसेसेस से होने के बाद यह सिंथेटिक फाइबर बनता है, जो इसकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। Process is unique characteristic which make them the popular dress materials as they are dry up quickly, जल्दी सूख जाता है, ड्यूरेबल बहुत लंबे समय तक बना रहता है, लेस एक्सपेंसिव बहुत कम खर्च होता है, और readily available and easy to maintain, और इसको हम बहुत आसानी से उसको मेंटेन करके रख सकते हैं। किसको? अपने सिंथेटिक फाइबर के फैब्रिक्स को। जो कपड़े हम पहनते हैं, टी शर्ट पहनते हैं, शर्ट पहनते हैं, कुछ भी पहन रहे हैं, लोअर पहन रहे हैं, वो सारी चीज़ें। You must have the notice that synthetic fibre melt on heating. ये सिंथेटिक फाइबर जो होता है वो क्या होता है, जब गर्म होता है तो मेल्ट कर जाता है, और ये क्या है, यह उसकी प्रॉपर्टी होती है। नेक्स्ट है plastic. सबसे ज़्यादा यदि आधुनिक समय में यदि किसी चीज़ का यूज़ हो रहा है वो plastic का यूज़ हो रहा है। plastic पर अमेरिकन, पूरा विश्व, पूरा भारत ये लगा हुआ है, इसको बैन करने पे आमादा है। पहले के ज़माने में बांस की चेयर हुआ करती थी, लकड़ी की चेयर हुआ करती थी। आज आप देखोगे हर घर में, क्यों संतोष, तुम्हारे घर में है ना सारी जो चेयर्स हैं वो plastic की? हाँ, आठ हैं, अच्छा अच्छा ठीक है। तो कुल मिलाकर के plastic का इतना यूज़ हो गया कि अब जो है टेबल भी plastic का, चेयर भी plastic की, टूथब्रश भी plastic का, बाल्टी भी plastic की, मग्गा भी plastic का, each and everything plastic. Even यहाँ तक मम्मी के किचन में जाके देखोगे तो डिफरेंट जार होंगे, जो मसाले के जार होंगे, जो दाल का जार होगा, या जो चावल रखा गया होगा, जो आटा रखा, वो भी क्या plastic के कंटेनर में रखा हुआ है। तो याद रखेंगे, हमको इस बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि plastic है क्या, इसका प्रयोग कैसे होता है, क्यों होता है, इस बात को समझेंगे। Plastic is also a polymer like the synthetic fibre. All plastic do not have the same type of the arrangement of unit. In some it is the linear, whereas in other it is the cross-linked. Plastic can be recycled, reused, colored, melted, rolled into the sheet or the made into the wires. That is the why it finds such as a variety of uses. इस plastic की बहुत सारी जो है यूजेस होते हैं। plastic समझ में आ गया ना, plastic को कि कैसे बनता है, क्या है। अब यहाँ देखेंगे plastic in day to day life, मतलब हमारे दैनिक जीवन में plastic जो है कैसे कैसे यूज होता है। सोच के देखो, कमेंट सेक्शन में बताओ कि आप plastic की क्या क्या चीज़ें यूज करते हो, फटाफट लिखो, चलो जल्दी जल्दी लिखो। अब यहाँ पे देखेंगे कि बहुत सारे आर्टिकल्स होंगे, जैसे toothbrush, comb, toys, bottle, carrying the carry bags, furnitures and so many other things. Remember, the plastic is also a polymer like the synthetic fiber. Plastic are articles are available in all the possible shape and the size. Moreover, plastic can be recycled, reused, colored, mel-, uh, melted or made into the wires. यह बात ध्यान रहे। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब है कि दैनिक जीवन में plastic के भरमार है यूज़ करने का, चाहे वो टॉय हो सकता है, चाहे वो ब्रश हो सकता है, चाहे वो कॉम्ब हो सकता है, चाहे वो प्लेट्स हो सकती हैं, चाहे वो क्या है मग हो सकता है, चाहे वो बाल्टी हो सकती है, चाहे वो चेयर्स हो सकती है, टेबल हो सकता है, इवन पेन का जो, आ, ऊपर की बॉडी होती है वो हो सकता है, किसी मोटरसाइकिल का जो पार्ट होता है वो हो सकता है, स्कूटी का हो सकता है। हर जगह plastic का यूज़ हो रहा है डे टू डे लाइफ में। देखिए चेयर्स हैं, बाल्टी है, ग्लास है, और ये बाइक के ऊपर का जितना कवरिंग है वो भी क्या है, plastic का बना हुआ है। नेक्स्ट उसके बाद thermoplastic, plastic which get deformed easily on the heating and can be bent easily are known as thermoplastic. Example polythene and PVC. जो थर्मोप्लास्टिक होते हैं उनको यदि हम हीट करते हैं तो वो क्या होता है, वो पिघल जाते हैं, फिर उसका हम रीयूज़ कर सकते हैं, उसको हम दूसरे ढंग से उसको बना सकते हैं। आप देखते हैं ना, कभी-कभी बाल्टी खरीदने जाते हैं या कोई चीज़ खरीदने जाते हैं तो बोलता है ये फर्स्ट plastic की है, फर्स्ट मतलब जो नया बना, और जो कहते हैं सेकंड की plastic, इसका मतलब ये plastic का कोई सामान था, उसको पुनः गलाया गया, गलाने के बाद इसकी चेयर बना दी गई, तो उसको सेकंड्स की बोलते हैं। ये बात ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट इसके बाद है thermosetting plastic. Plastic which may, uh, when molded once can not be softened by the heating, example bakelite and melamine.
मिल, आ, मिलामीन। तो क्या है यह जो दो हैं, जो थर्मोसेटिंग plastic है वह जो है एक बार जो बन गया उसको दोबारा यदि हीट करते हैं तो वो फिर पिघलता नहीं है, रीशेप नहीं होता, वो बेकार हो जाता है। इसमें बैकेलाइट आता है। बैकेलाइट को याद रखें कि जो हमारा इलेक्ट्रिक का स्विच होता है वो बैकेलाइट का होता है, जो क्या होता है इलेक्ट्रिक का जो है वो बैड कंडक्टर होता है। कभी भी आप देखेंगे जितने भी स्विच होते हैं सब बैकेलाइट के बने होते हैं। और उसी तरीके से मिलामीन होता है, यह भी क्या है एक बार बन गया उसके बाद इसको दोबारा हम जो है यूज़ नहीं कर सकते। जैसे देखिए यहाँ पर है यूटेंसिल्स का, मम्मी के कुकर में जो है वो लगा हुआ है, कुकर पे लगा हुआ है, ये देखिए स्विच लगा हुआ है, ये प्लेट्स बने हुए, ट्रे बना हुआ है, ये ब-, बकेट्स बने हुए हैं, इलेक्ट्रिक वायर बना हुआ है, ये सब क्या है, ये थर्मोप्लास्टिक्स होते हैं जिनका कि यूज़ हम करते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद plastic as material of the choice. Plastic जो है वो क्या है, चॉइस, पसंदीदा चीज बन गई है। कैसे बन गई है देखेंगे। Today if we think to store a food in item, water, milk, pickle, dry food etcetera, plastic container seems most convenient. This is the because of their light weight, lower price and good strength and the easy handling. Mummy के किचन में जा कर के देखो तो सब कुछ plastic का बना हुआ है, सब कुछ plastic से रखा हुआ है। सामान जो है वो plastic के हो रहे हैं क्योंकि वो क्या है, लाइट टू वेट है और साथ में क्या है उसको यूज़ करना आसान है, लंबे समय तक जो है वो बना हुआ है। अब जा कर के घर पे देखेंगे कि एक डब्बा जो है मम्मी कम से कम दसियों साल से इस्तेमाल कर रही होंगी, तो क्या हुआ वो लगातार यूज़ में आता रहता है, लाइट वेट है, उसको ड्यूरेबिलिटी उसकी ज़्यादा होती है। You know that the met-, uh, metals like iron get the rusted when the less left exposed to the moisture and air, but plastic does not react with their the water and air easily. Since plastic is very light, strong, durable and can be molded into the different shape and the size, it is used to the various process, and also plastic is generally cheaper than the metals. जो plastic है वह क्या सुरक्षित है, उस पर ना एयर का, ना मॉइस्चर का, ना टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। इन बातों को ध्यान रखेंगे। तो कहने का क्या मतलब हुआ कि जो इसकी जो plastic जो होगी वो क्या है, हमारे लोहे का कोई बकेट था, अब उसमें क्या होगा, उसमें एयर जो है मॉइस्चर है उसका प्रभाव पड़ेगा, जंग लग जाएगा और वो क्या होगा, ख़राब हो जाएगा। तो अब जो जितने कंटेनर बन रहे हैं वो सब plastic के बन रहे हैं, इन बातों का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, as you know that the plastic is a poor conductor of heat. ये plastic जो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट होता है and electricity, that is the Why electrical wires have the plastic covering, handle of the screwdrivers and their uh, frying pan are made up of the plastic. Mummy जो है कुकर होगा उसका जो आप देखे होंगे हैंडल, जो क्या तवा होगा उसका हैंडल, जो फ्राई पैन होगा उसका हैंडल, जो स्क्रू ड्राइवर होगा उसका जो हैंडल, वो सब क्या है वो plastic का बना होता है। वो क्या है वो थर्मल जो है कंडक्टर जो होता है बैड कंडक्टर होता है और साथ साथ इलेक्ट्रिक का भी जो होता है बैड कंडक्टर होता है। तो plastic find extensive use in the many industry such as the health care industry, fire industry, IT industry, wrapping and industry and the so on. बहुत सारी IT में भी देख रहे हैं, कंप्यूटर्स हैं, जितने लैपटॉप है, सब क्या है वो plastic की तो है। उनकी क्या है रिफाइंस plastic लगे होते हैं जिसका कि यूज़ कर, जो कीबोर्ड्स होता है वो भी, माउस जो होता है वो भी, सब कुछ जो है वो plastic का है और उसका हम यूज़ करते हैं क्योंकि लाइट वेट का है, ड्यूरेबल होता है और उसका बहुत लंबे समय तक जो है उस पर किसी प्रकार का प्रभाव नहीं पड़ता है। इन बातों को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है characteristic of plastic. Plastic is non reactive, reaction नहीं होता उसमें, ठीक है। Plastic is light, strong and durable. Light होता है, हल्का होता है, स्ट्रांग होता है, बहुत मजबूत होता है और ड्यूरेबल मतलब बहुत लंबे समय तक रहता है। मैं कह रहा हूँ ना, कमेंट सेक्शन में बताइएगा किसकी किसकी मम्मी ऐसी हैं जो कि कहता है कम से कम दसियों साल से एक डब्बे का इस्तेमाल कर रही हैं जो plastic का है। कमेंट सेक्शन में लिखिएगा जरा, है ना, ध्यान रखना। Plastic is a poor conductor, वो क्या है जो है वो हीट का और क्या है इलेक्ट्रिसिटी का पुअर कंडक्टर होता है। यह कैरेक्टरिस्टिक है plastic की, याद रखिएगा, very important for the examination point of view. Plastic and the environment. Plastic takes several years to decompose, it is not the environmental friendly. सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक है plastic का, सब कुछ अच्छा होते हुए यह डिकम्पोज्ड नहीं होता। यदि एक आप क्या है plastic का कोई चीज है उसको आप जमीन के अंदर गाड़ के रख दिए, दसियों साल ऐसे ही बना रहेगा, उसमें टस से बस कोई अंतर नहीं होगा। तो plastic बहुत बड़ी समस्या वर्ल्ड वाइड बनती चली जा रही है। इसीलिए क्या है हर जगह पॉलीथीन जो है वो क्या बैन कर दिया गया। पॉलीथीन से क्या होता है, जब जंतु जानवर जो है खा जाते हैं, नालियाँ चोक हो जाती हैं, भूमि बंजर हो जाती है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है सॉइल की वो कम हो जाती है। ये सब क्या है plastic का जो है ड्रॉबैक है। इट कॉजेज द पोल्यूशन, यह क्या प्रदूषण पैदा करता है। Plastic जो है प्रदूषण का एक बहुत बड़ा स्रोत है। The burning process is the synthetic material quite slow, does not get the completely burnt easily. It released lot of the poisonous fumes into the atmosphere, causing the air pollution in the process. कभी plastic को जला के देखना, कभी कभी होता है ना इलेक्ट्रिक का वायर जलने लगता है, कभी टायर जलता है, तो हमको दूर से महक आ जाती है कि plastic जल रहा है, रबर जल रहा है, कुछ जल रहा है, तो उसमें बहुत विषैली बदबूदार गैस निकलती है और वो क्या कहते हैं काला होता है, जो कि इन्वायरमेंट को क्या है बेकार करते हैं, पोल्यूशन क्रिएट करते हैं। इन बात को ध्यान रखेंगे।
Biodegradable and non-biodegradable material, very important topic for the examination of point of view. Biodegradable का मतलब क्या होता है? वह चीज, वह मटेरियल जो कि समय के साथ इन्वायरमेंट में जो है खत्म हो जाए। कागज है, कपड़ा है, हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इन्वायरमेंट पे गल पच के ख़त्म हो जाती हैं और फिर उनके रिसाइकिल हो जाता है। इन बातों का ध्यान रखेंगे। और साथ में क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल का मतलब क्या होता है, वो कभी भी क्या होता है, उनका डिग्रेडेशन नहीं होता, वो क्षरण नहीं होता, वो क्या होता है, एज सच बने रहते हैं, जैसे कि plastic है, पॉलीथीन है, ये क्या है, पोर्सलिन, जो हम चाय का प्याला पीते हैं, जो बोन चाइना होता है, यह भी क्या है, यह एक समस्या है, इसका जो है क्षरण नहीं हो सकता, यह डिग्रेडेड नहीं होते, ये इन्वायरमेंट में मिलते नहीं हैं। तो दो चीज़ें हो गई, जो इन्वायरमेंट में घुल मिलकर ख़त्म हो जाए, समाप्त हो जाए, नष्ट हो जाए, वो बायोडिग्रेडेबल है, बायोडिग्रेडेबल। क्लियर हो गई बात। और जो न नष्ट हो, एज सच बना रहे लंबे कालखंड तक, 15 साल, 20 साल, 50 साल तक बना रहे, वो क्या नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस कहलाते हैं। तो plastic जो है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया अच्छी तरीके से, good. Types of waste, approximate time and the nature of the material. Peel, vegetable, fruits, liver, uh, left over food stuff कितने दिन में, 1 से 2 वीक में खत्म हो जाते हैं। ये बायोडिग्रेडेबल होता है, मतलब ये मिल जाता है। पेपर 10 से 30 दिन के अंदर खत्म हो जाता है। क्लॉथ जो है, कॉटन जो है, वो 2 से 5 महीने में ख़त्म हो जाता है। वुड जो है 10 से 15 ईयर में ख़त्म हो जाता है। वुलन क्लॉथ जो है अबाउट ए ईयर, 1 साल के अंदर ख़त्म हो जाता है। ये बायोडिग्रेडेबल है। लेकिन tin, aluminium, other metals can जो है 100 से लेकर 500 साल तक जो है वो में क्षरण होता है, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। और plastic बैग जो है several year, several to several year जो है पड़े रहेंगे, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं, ये समाप्त नहीं होते हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट एक ले लीजिएगा। क्लियर हो गई। अब देखिए इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है implement the 4R principle in the everyday life. Following are the 4 R's. ये 4 आर का प्रयोग अपनी दैनिक जीवन में करना है। 4 आर रूल्स इसको कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ है, CBSE में पूछा हुआ है, ठीक है। तो पहला क्या है, पहला क्या है? रिड्यूस, कम प्रयोग कीजिए। आर से रिड्यूस, रिड्यूस मतलब जो प्रयोग करना है वो कम करिए, थोड़ा कम मात्रा में कीजिए। रीयूज, उस चीज का बार बार रीयूज कीजिए, मतलब क्या, उसको रिसाइकिल करते रहिए, हाँ रीयूज करती है। फिर क्या है? रिसाइकिल, उस चीज को क्या है दोबारा जो है बनाइए, तिबारा बनाइए, चौबारा बनाइए और उसका यूज करते रहिए, उसी संसाधन को बार बार यूज करते रहिए। और चौथा है रिकवर, उसकी प्राप्ति करते रहिए। अब इसको कैसे समझेंगे? मान लीजिए हम plastic का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो हम उसको हम कम करेंगे, पॉलीथीन को हम रिड्यूस कर देंगे, हम अपने घर का काम जो है थैले में करेंगे, लेकर के जाएंगे। मान लीजिए है रीयूज़ है, मान लीजिए एक पॉलीथीन हमारे घर में आ गई, उसी को अगले दिन भी लेके गए सब्जी लेने के लिए, उसी में लेके चले आए, या फिर उसका बार बार उसी चीज़ पॉलीथीन का प्रयोग कर रहे हैं, उसी पैकेट का प्रयोग कर रहे हैं, तो वो रीयूज़ हो गई। उसी रिसाइकिल, उसी पॉलीथीन को क्या हुआ, फिर हमने डाल दिया, उसको मेल्ट करा करके फिर क्या है कंपनी के द्वारा नई पॉलीथीन बनकर चली आई, तो उसको क्या है रिसाइकिल बोलेंगे। या और रिकवर मतलब हमें उसे पुनः प्राप्त करना। तो ये जो चार जो हैं फोर आर, उसको हम समझे रहेंगे। वो क्या है? Reduce, reuse, recycle, recover. Clear हो गई बात? ध्यान बना रहेगा, पॉलीथीन से बना रहेगा कि हमें कैसे उसको यूज़ करना है, plastic को कैसे यूज़ करना है, या कोई भी संसाधन है उसको हम किस तरीके से बार-बार हम उसका प्रयोग करके अपने प्रकृति को, अपने एनवायरनमेंट को हम बचा सकते हैं। नेक्स्ट है कीवर्ड्स। आपको acrylic मैंने बताया, आर्टिफिशियल बताया, सिल्क बताया, nylon जो है वो आर्टिफिशियल फाइबर है, plastic भी, पॉलिस्टर भी, और पॉलीमर्स जो मैंने बताया कि जो मोनोमर्स के साथ जुड़ करके बने होते हैं उनको पॉलीमर्स बोलते हैं। पॉलीथीन क्या है, वो इथीन का होता है, उसके साथ जो एक एक मॉलिक्यूल जुड़ करके बनेंगे तो उसको पॉलीथीन बोलेंगे। rayon जो है उसको हम क्या बोलते हैं, आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। सिंथेटिक फाइबर है, हाँ, फिर उसका टेरिलिन है, और फिर क्या है थर्मोप्लास्टिक है, और थर्मोसेटिंग है, और plastic है। These are the keywords. In keywords को मैंने एक एक करके आपको डिफाइन किया है, उसको आप देखें, उसको समझें और उसके लिए प्रयत्न करें और ncert पे जो बैठ करके उसको नोट्स बनाएं, इसकी एक्सरसाइज हल करेंगे। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि आपको ये चैप्टर कैसा लगा, आपने प्ला-, सिंथेटिक फाइबर और plastic के बारे में डिटेल स्टडी करी है, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों में शेयर करेंगे और इस पार्ट को खूब अच्छे से तैयार करेंगे। बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल को खूब अच्छे से पढ़ेंगे। plastic है, थर्मोसेटिंग है, थर्मो, थर्मोप्लास्टिक है, इन सबको पढ़ करके, इसका नोट्स बना करके, एक्सरसाइज हल करके उसको सेट रखेंगे और खूब मेहनत करेंगे। यह ग्रीष्मावकाश बहुत अच्छे से हो और आप सब इसी तरीके से जुड़े रहें। इस चैनल पर मैथ्स की क्लास, साइंस की क्लास, बायोलॉजी की क्लास, ये सारी क्लासेस चल रही हैं। इसको आप देखें, सीखें और अपने जीवन में आत्मसात करें। जय भारत, जय देश।